जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके ही अपने YouTube channel auto bike junction में। OSM stream E rickshaw चलाने में कैसी है, क्या है इसकी mileage range, on road price कितनी पड़ेगी, लोन कितने का मिलेगा, फीचर्स और ईएमआई के बारे में जानेंगे। दोस्तों फर्स्ट लुक में देखने पर यह स्ट्रीम ऑटो सीएनजी लुक में नजर आती है इसके ग्रीन कलर की वजह से, लेकिन वास्तविक रूप से यह इलेक्ट्रिक E rickshaw है। अगर बात दोस्तों इसके बैटरी की करें तो यहाँ पर 9.5 kWh की बैटरी दी गई है, जो 10 kWh की पिक पावर जनरेट करती है। साथ ही 430 एनएम की काफी शानदार पिक टर्क देखने को मिल जाता है। फ्रंट लुक से इस गाड़ी को देखा जाए तो काफी चौड़ी और लंबी विंडशील्ड दी गई है और विंडशील्ड पर अगर धूल मिट्टी बारिश का पानी जमा हो जाए तो उसे क्लीन करने के लिए मोटर ऑप्शन के साथ में वाइपर मिल जाता है। दोनों ही साइड में देखें तो पीछे की साइड में देखने के लिए मैनुअली ब्लैक कलर ऑप्शन के साथ में साइड मिरर लगे मिल जाते हैं। विंडशील्ड के चारों तरफ येलो कलर का लाइनिंग पट्टी आप देख सकते हैं। साथ ही नीचे की तरफ ब्लैक कलर में बीट और ओवरऑल ग्रीन कलर देखने को मिल जाता है। इसके नीचे आपको दोनों ही साइड में तेज रोशनी वाले बल्ब के साथ हेडलाइट्स मिलते हैं और हेडलाइट्स बॉक्स के साइड में ही इंडिकेटर लगे मिल जाते हैं। अगर दोनों हेडलाइट्स के सेंटर में देखा जाए तो आपको OSM की बैजिंग दी गई है। मजबूत ब्लैक कलर फाइबर में इसका मेटगार्ड मिलता है, जो कि मजबूती के मामले में काफी दमदार है। साथ ही ड्रम ब्रेक ऑप्शन के साथ में stream OSM E rickshaw auto आती है। टायर साइज की बात करें तो 10 इंच के टायर लगे मिलते हैं और फ्रंट सस्पेंशन को देखें तो यहाँ पर डंपर हेलिकल स्प्रिंग सस्पेंशन लगा मिलता है। पीली पट्टी पर आप स्ट्रीम OSM का स्टिकर लगा देख सकते हैं। यह ऑटो साइड प्रोफाइल से देखने पर काफी जबरदस्त दिखाई देती है। अगर इसके कैनोपी को देखें तो यहाँ ब्लैक कलर की कैनोपी नहीं दी गई है। यहाँ इस इलेक्ट्रिक E rickshaw में ग्रीन कलर बॉडी के ऊपर पीले रंग की कैनोपी दी गई है, जो काफी मजबूत है और इस गाड़ी के लुक को अलग ही अंदाज प्रदान करता है। दोस्तों यह ऑटो फोर सीटिंग कैपेसिटी के साथ में आती है। यह आपके ऊपर निर्भर है कि आप कितने पैसेंजर को इस पर बैठा सकते हैं, लेकिन पासिंग सिर्फ चार पैसेंजर के लिए ही मिल जाती है। एमएस की फ्रेम मटेरियल के साथ में आती है OSM stream auto, जिसमें वोल्टेज 48 वोल्ट का मिलता है और लिथियम आयन की बैटरी लगी मिल जाती है, जो काफी अच्छी पावर के साथ 45 किलोमीटर प्रति आवर की स्पीड से सड़कों पर चल सकती है। यह बैटरी लगभग चार घंटे में फुल चार्ज हो जाती है। आपने अगर इसे एक बार फुल चार्ज कर लिया तो कम से कम 120 किलोमीटर कर सकते हैं। अगर माइलेज अच्छा मिलेगा तो कमाई भी अच्छी होती है, यानी कि आप इसे एक बार चार्ज किए तो 1000 से 1200 रुपए की कमाई कर सकते हैं। काफी अच्छी ग्राउंड क्लियरेंस के साथ, यानी कि 175 एमएम की ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाता है।
साथ ही 2120 mm की व्हीलबेस मिल जाती है 18 परसेंट ग्रेविटी के साथ में मैनुअल ट्रांसमिशन मिलता है। साथ ही दोस्तों अगर इसकी वेट को देखा जाए तो 960 केजी का वेट मिल जाता है। डायमेंशन की बात करें तो 2870 mm की लंबाई, 1450 mm की चौड़ाई, 1810 mm की ऊंचाई दी गई है, जो कि इस ऑटो के लिए काफी परफेक्ट है। फ्रंट साइड केबिन को देखें तो काफी अच्छी स्पेस देखने को मिल जाता है। येलो कलर यानी कि पीले कलर में ही ड्राइवर और पैसेंजर की सीट दी गई है। क्वालिटी की बात करें तो अच्छी क्वालिटी में इसकी सीट दिए गए हैं। साथ ही ड्राइवर सीट के पीछे और पैसेंजर सीट के पीछे आपको बैक रेस्ट देखने को मिल जाता है। बैक साइड से देखा जाए तो इसके बॉडी पर काफी बड़े लेटर में ब्लैक कलर में स्ट्रीम का स्टिकर लगा मिलता है। तीन पहिए गाड़ी के साथ और एक पहिया स्पेयर व्हील के रूप में दिया गया है। पैसेंजर सीट की तरफ अगर स्पेस को देखें तो काफी अच्छा खासा स्पेस मिलता है। ड्राइवर इजीली बैठ करके गाड़ी को ड्राइव कर सकता है। हैंडल बार ऑप्शन के साथ में आती है OSM की स्ट्रीम इलेक्ट्रिक ऑटो। सामने की तरफ ब्लैक कलर में डैशबोर्ड और डैशबोर्ड पर ही speedometer, digital speedometer, mobile charge करने के लिए सॉकेट, म्यूजिक सिस्टम के लिए स्पीकर लगाने की जगह, केबिन लाइट और तमाम सारी स्विचें इस गाड़ी से संबंधित यहाँ पर दिए गए हैं। बात अगर पीछे की साइड की करें तो यहाँ पर एक नए रूप में स्पेयर व्हील को लगाया गया है, जो कि पहले के समय में कमांडर जीप या फोर व्हीलर गाड़ियों में पीछे की साइड के ढालों पर इस तरह के स्पेयर व्हील लगाए जाते थे, लेकिन अब एक नए लुक में OSM stream में यह देखने को मिलता है। दोनों ही साइड में दो दो इंडिकेटर लगे मिलते हैं। बूट स्पेस भी अच्छा खासा मिल जाता है। आप यहाँ पैसेंजर के सामान वगैरह इजीली रख सकते हैं। दोस्तों अगर इसकी कीमत को देखें तो यह electric e rickshaw lithium ion battery के साथ में तीन लाख पचास हजार रुपए के आसपास देखने को मिल जाती है। अलग अलग राज्य के राज्यों में प्राइजिंग में थोड़ा बहुत अंतर देखने को मिल सकता है। अगर आपके पास बजट कम है और आप इस इलेक्ट्रिक ऑटो को लेना चाहते हैं तो 40 से पचास हजार रुपए के डाउन पेमेंट को जमा करके भी आप इजीली इस गाड़ी को खरीद कर घर ले जा सकते हैं। बाकी के पैसे को आप मंथली जमा कर सकते हैं और इसे चलाकर अच्छी कमाई कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगले किसी अन्य गाड़ी के रिव्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार, वंदे मातरम।